नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं प्रदेश का सबसे भरोसेमंद news channel India news Uttar Pradesh Uttarakhand. मैं हूं आपके साथ मनीषा शर्मा और अब वक्त हो चला है अब तक की चर्चित खबर का। दरअसल आज हम बात करेंगे अपने खास कार्यक्रम में किलर कोचिंग पर एक्शन की। दरअसल दिल्ली हादसे के बाद से यूपी सरकार चौकन्ना है। अब पूरे प्रदेश भर में जहां जगह जगह कार्रवाई हो रही है, तो वहीं लखनऊ में भी एलडीए ने बड़ी कार्रवाई की है। दरअसल बीस कोचिंग सेंटर्स को अवैध पाए जाने पर सील किया गया है। वहीं अलीगढ़ की बात करें तो यहां पर सोलह कोचिंग सेंटर ऐसे जिन्हें सील किया गया है। इसे लेकर ज्यादा जानकारी के लिए हम सीधा मौके पर चलेंगे, लेकिन इससे पहले एक रिपोर्ट आपको दिखा देते हैं।
दिल्ली में हुए बेसमेंट कोचिंग हादसे के बाद भी लखनऊ के जो कोचिंग्स हैं उन्होंने सीख नहीं ली है और अब भी अपनी जबरदस्ती बच्चों की जान के साथ खेलने पर अड़े हुए हैं। हमारे पीछे आप देखिए दो बोर्ड्स लगे हुए हैं। पहला बोर्ड है टैमेक्स प्राइवेट लिमिटेड, जो कि कोचिंग भी है, जहाँ पे लिखा हुआ है स्टडी एंड वर्क अब्रॉड, और ये यहाँ पे स्टडी होती है। और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है बेसमेंट। और इसी के साथ साथ दूसरी जो कोचिंग है, इंस्टीट्यूट है N I F S Institute of Fire Engineering and Safety Management. यहाँ पर ये दोनों ही कोचिंग्स ये बेसमेंट में चल रहे हैं और अभी भी संचालित हैं। जिस तरह से उत्तर प्रदेश सरकार ने अपने तेवरों को सख्त कर लिया है, उसके बाद भी ये जो कोचिंग सेंटर्स हैं वो बच्चों की ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं और एक जो प्रॉपर नियम होते हैं, प्रॉपर जो नॉर्म्स होते हैं, उन नॉर्म्स के खिलाफ यहाँ पर अपनी दुकानें चला रहे हैं। अब देखिए कि ये इंस्टीट्यूट ऑफ फायर मैनेजमेंट है, ये जिस घड़ी जिस बड़ी दुर्घटना से निपटने की यहाँ पे ट्रेनिंग देता है, लेकिन उसके बावजूद भी ये खुद ही एक बड़ी अनियमितता का, एक बड़ी दुर्घटना को दावत दे रहा है। आमने सामने ये दोनों कोचिंग्स हैं जो कि अभी भी संचालित हैं। कुछ बच्चे यहाँ पे अंदर अभी भी पढ़ पढ़ रहे हैं और अपनी जिंदगी को दांव पर लगाकर अपने सपनों को साकार कर रहे हैं। बच्चों की तो मजबूरी है क्योंकि उनके पास कभी-कभी पर्याप्त आ, उतनी मनी नहीं होती है जो वो अच्छे कोचिंग्स को हायर करें, तो उनकी मजबूरी है कि वो इन जैसी कोचिंग्स में पढ़ रहे हैं। लेकिन जो कोचिंग को संचालित करते हैं उनको सब चीज़ें पता होने के बाद भी, सब चीज़ों से अवगत होने के बाद भी वो लोग स्टूडेंट्स की ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं और दिल्ली के जैसे ही हादसे को यहाँ पर भी दावत दे रहे हैं। लखनऊ से I T V के लिए वीडियो जर्नलिस्ट दीपक के साथ एहसन रिजवी।
लखनऊ विकास प्राधिकरण द्वारा लगातार अभियान चलाकर आज दूसरे दिन भी बेसमेंट में जो अवैध कोचिंग चल रहे हैं उनको सील किया जा रहा है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बिजली का मीटर लगा हुआ है, बिजली के तार किस तरह से भरे पड़े हैं। लखनऊ विकास प्राधिकरण के जो इंजीनियर है और तमाम जो अधिकारी है वो देखिए किस तरह से यहाँ पर स्प्रे से वो लिख रहे हैं कि यह भवन सील किया जाता है। यानी आप देख सकते हैं कि ये लाल पट्टी भी लगा दी चुकी है जिसमें ये लिखा गया है कि ये यह बिल्डिंग अवैध है। उसके बाद हम बता दें कि आपको बता दें कि आप देख सकते हैं कि बेसमेंट बेसमेंट में किस तरह से कोचिंग चल रहा था। एग्जिट और एंट्री का केवल यही एक पॉइंट है, यानी कि अगर कोई हादसा होता है तो लोगों को निकलने का रास्ता भी नहीं मिलेगा। आप देख सकते हैं छोटा सा गेट बना हुआ है। हालांकि लखनऊ विकास प्राधिकरण के अधिकारियों को देखते ही कोचिंग सेंटर संचालक ने सभी ताले बंद करके यहां से फरार हो गए हैं। लखनऊ विकास प्राधिकरण द्वारा लगातार दूसरे दिन यानी एक सौ सात जगह पर छापेमारी की गई, जिसमें कि बीस जगह पर उन्होंने सीलिंग की कार्रवाई की गई है। एग्जिट और एंट्री के केवल दो ही पॉइंट आप देख सकते हैं, यहाँ पर अधिकारी यहाँ पर मौजूद है और उसके बाद धीरे धीरे देख सकते हैं कि हो सकता है कि कोई भी बड़ी घटना को अंजाम हो सकता है। देखिए जिस तरह से यहाँ पर ये लाल पट्टी लगा दी गई है बेसमेंट पे और यहाँ पर तमाम सारे अधिकारी यहाँ पर मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। लखनऊ विकास प्राधिकरण के अधिकारी से बात करते हैं बात करते हैं कि आखिरकार यहाँ पर जो कार्रवाई चल रही है। सर सर ये कार्रवाई चल रही है, जोन छः में कार्रवाई चल रही है, लगातार दूसरे दिन कार्रवाई हो रही है।
नहीं सर, ऐसा हाँ हाँ
बीस भवन अब तक सील यानी बेसमेंट सील किया जा चुका है, सैकड़ों की तादाद में अभी तक जांच चल रही है, छापेमारी की गई।
जी, ऐसा है कि हम लगातार चेक कर रहे हैं कि बेसमेंट में कोई कोचिंग तो नहीं चल रही है जिससे बच्चों बच्चों का वो ना दुर्घटनाग्रस्त ना हो जाए किसी इमरजेंसी में। तो सारे चेक कर रहे हैं हम। मेरे क्षेत्र में जोन छः देखता हूँ, यहाँ पे मैं करीबन कल दस बारह चौक कोचिंग मैंने चेक की थी, जिसमें दो दो कोचिंग मुझे जो है बेसमेंट में चलती मिली थी, जिसको मैंने सील किया था। और आज भी मैं चेक कर रहा हूँ। और ये कल तक यहाँ पे हमारे पे सूचना के हिसाब से कल तक यहाँ पे कोचिंग चल रही थी, और आज मुझे लगता है कल के कार्रवाई से लोग बहुत डर के वो बंद करके बोर्ड वोर्ड उतार के चले गए हैं, लेकिन फिर भी हम सेफ्टी मेजर के लिए जीना बंद कर दे रहे हैं।
बिल्कुल देखिए लखनऊ विकास प्राधिकरण के अधिकारियों को देखते ही कहीं ना कहीं फरार हो चुके हैं। ये वो रोड है हजरतगंज का, ये रोड ये वो रोड है जहां पर आप देख सकते हैं लाइन से कोचिंगों की होल्डिंग लगी हुई है। महत्वपूर्ण बात यह है कि लगातार जांच की जा रही है, कार्रवाई की जा रही है। दिल्ली में जो घटना है उसमें तीन छात्रों की मौत हो गई थी। उसके बाद प्रशासन ने यानी उत्तर प्रदेश शासन ने एक पत्र जारी किया सभी विकास प्राधिकरण को कि जो भी बेसमेंट पे अवैध तरीके से कोचिंग संचालित किया जा रहा है उसको सील कर दिया जाए। यही बाबत में लगातार दूसरे दिन अभियान चलाकर ये कार्रवाई की जा रही है। कैमरा पर्सन दीपक कुमार के साथ पंकज मंडल, India News.
चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अब आपको आगरा लेकर चलते हैं, दिखाते हैं आगरा की कोचिंग सेंटर्स का रियलिटी चेक।
दिल्ली के राजेंद्र नगर में कोचिंग सेंटर में हुए हादसे के बाद यूपी में अलर्ट जारी कर दिया गया है। बेसमेंट में अगर कहीं कोचिंग संचालित होती है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की भी यहाँ जिम्मेदार अधिकारियों को जिम्मेदारी दी गई है। एडीए के अधिकारियों को सख्त निर्देश दिए गए हैं, अगर बेसमेंट में कोई भी जो कोचिंग संचालित होगी तो उसके खिलाफ सख्ती से निपटा जाए। और जिस तरीके से बेसमेंट बनाया गया है, चाहे वो पार्किंग के लिए बनाया गया हो या किसी अन्यत्र काम के लिए बनाया गया हो, तो उसमें सिर्फ वही उपयोग किया जाए। आप देख सकते हैं ये कोचिंग सेंटर पहले चल रहा था, लेकिन जिस तरीके से जो दिल्ली में हादसा हुआ उसके बाद से ही इसको बंद कर दिया गया है। यानी कह सकते हैं कि अलर्ट से पहले ही यहाँ पर जो कोचिंग संचालक हैं वो सजग हुए और सजग होने के बाद उन्होंने अपने आप ही स्वतः इसको बंद कर दिया है। तो कहीं ना कहीं जो योगी सरकार ने जो अलर्ट जारी किया है उसकी जो तस्वीरें हैं वो ताजनगरी आगरा में देखने को मिली। हमारे साथ कोचिंग संचालक हैं, हम इन्हीं से डायरेक्ट बात करते हैं। तो भैया क्या क्या नाम है आपका?
सत्यवीर चौधरी।
आपने ये कोचिंग संचालक बेसमेंट में आप चला रहे थे, दिल्ली में हादसा हुआ, तो किस तरीके से आपने ये बंद किया है, कब किया है?
वैसे दो मंथ पहले ही बंद कर दिया था, ये घटना पहले और हुई थी और एक बार पुलिस वाले आए थे तो उन्होंने बताया था कि इसमें सर अलाउ नहीं है, तभी बंद कर दिया। काफ़ी समय हो गया, दो मंथ लगा हो गए जी।
तो आप कोचिंग सेंटर से जुड़े हुए हैं, तो तमाम और भी आगरा में ऐसी कोई कोचिंग सेंटर है जो बेसमेंट में चल रही है, आप वो सजग हुआ, आपस में आपकी कोई बातचीत हुआ अगर?
फिलहाल तो ऐसा कोई नहीं है, ज़्यादातर लोगों ने बंदी कर दी है। मेरे हिसाब से कोई नहीं लगता कि अब चला रहा होगा बीस मिनट में, सभी लोगों ने बंद कर दिया है।
तो कोचिंग संचालक इस हादसे के बाद सजग हो गए।
बिल्कुल सजग हो गए सर, सारी जो गलत चीज़ें थी वो सब बंद कर दी, बेसमेंट में हो या पार्किंग लेके हो, जो भी इशू आ रहे थे वो सारी चीज़ें बंद कर दी। अब सही तरीके से चल रहे हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है।
तो बिल्कुल आप सुन रहे थे, ये कोचिंग संचालक हैं जिनका साफ तौर पर कहना है जिस तरीके से दिल्ली में जो घटना हुई है, हादसा हुआ है, उसके बाद ताजनगरी आगरा में जो बेसमेंट में जो कोचिंग संचालित हो रहे थे वो सभी को बंद कर दिया गया है। तो कहीं ना कहीं यूपी में अलर्ट के बाद भी ये सजगता है कि कोई भी कोचिंग संचालक जो है आपस में बातचीत करते हैं, लेकिन अभी तक कोई ऐसी तस्वीर सामने निकल कर नहीं आई है जिसमें ताजनगरी आगरा में भी बेसमेंट में कोई कोचिंग संचालित हो रही हो। आगरा से कैमरा पर्सन अंकुर के साथ।
बेसमेंट में जो कोचिंग सेंटर्स हैं और जो नियमों के खिलाफ जाकर कोचिंग सेंटर्स जो संचालित हो रहे हैं, अब उन पर भी जो शिकंजा है वो कसने लगा है। चाहे हम लखनऊ की बात करें या फिर हम आगरा की बात करें या फिर हम अन्य शहरों की और अन्य जिलों की बात करें, तो उत्तर प्रदेश में योगी सरकार भी अब उस हादसे के बाद बेहद एक्टिव नजर आ रही है।
जो शिकंजा है वो कसता जा रहा है। चाहे हम अन्य जिलों की बात कर लें, कोचिंग सेंटर्स कितने महफूज हैं, ये एक बड़ा सवाल है, क्योंकि दिल्ली में जिस तरीके से हादसा हुआ कोचिंग सेंटर से, उस हादसे से सबक लेते हुए अब जो तमाम राज्य सरकारें हैं वो भी आ, इस पर खासा नकेल कसने लगी हैं और बड़ी ही एक्टिवनेस के साथ जो कार्रवाई है वो की जा रही है। बेसमेंट में कोचिंग यानी मौत को दावत है क्या, ये सवाल इसीलिए हो रहा है। और ये सवाल बड़ा महत्वपूर्ण कि कोचिंग सेंटर्स में जो पढ़ने जाने वाले बच्चे हैं, जो ये समझते हैं कि कोचिंग सेंटर्स में वो पढ़ाई करेंगे, कोचिंग लेंगे, यहाँ पर वो अपना समय देंगे, तो क्या वो अपने भविष्य को सुधार पाएंगे, क्या वो अपने भविष्य में उस मुकाम तक पहुँच पाएंगे जिसका वो सपना लेकर उस कोचिंग सेंटर में जा रहे हैं? कहीं ऐसा तो नहीं है कि जहाँ पर वो जा रहे हैं वो उनके लिए महफूज ही ना हो। और इसी पर हमारे साथ अलग अलग जगहों से हमारे संवाददाता जुड़ रहे हैं, जो तस्वीरों के साथ साथ ज़्यादा अपडेट भी हमारे तक साझा करने वाले हैं। नोएडा से मेरे सहयोगी महेंद्र माही मेरे साथ जुड़ रहे हैं, वाराणसी से मेरे सहयोगी आकाश यादव मेरे साथ जुड़ रहे हैं, आ, असन रिजवी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, लखनऊ से मेरे सहयोगी हैं। सबसे पहले मैं नोएडा का रुख कर लेती हूँ, महेंद्र माही का। महेंद्र, जरा नोएडा में आप बताइएगा, यहाँ पर टीमें कितनी सक्रिय नजर आ रही हैं, एक्टिव नजर आ रही हैं क्या नोएडा में? क्योंकि हम देखते हैं कि भारी तादाद में नोएडा में भी कोचिंग सेंटर्स हैं जो बेसमेंट में यानी तहखानों में संचालित किए जा रहे हैं, वहां पर क्या स्थिति है, क्या टीमें पहुंच रही हैं देखने के लिए?
आ, बिल्कुल देखिए, अगर दिल्ली और नोएडा की बात करें तो देश में सबसे ज्यादा अगर कोचिंग इंस्टीट्यूट या ये कहे कॉलेज यूनिवर्सिटी तो दिल्ली और नोएडा में। ऐसे में आ, देश के कोने कोने से वो गरीब बच्चे और निम्न परिवार के जो लोग हैं यहाँ पढ़ने लिखने आते हैं, सोचते हैं हमारा एक भविष्य होगा बहुत आ, बेहतरीन होगा, मगर जिस कोचिंग सेंटर में पढ़ते हैं उस कोचिंग सेंटर नहीं, वो एक तरीके से डेथ सेंटर माना जाए, क्योंकि Old Rajinder Nagar में जो हादसा वो सच में बहुत हैरान कर देने वाला था। बच्चों की डूबने से मौत हो जाती है, बेसमेंट में बारिश का पानी भर जाता है। सोचिए जहां पार्किंग की जगह होती है, यानी कि जिस जगह को अलॉट किया जाता है पार्किंग के लिए, जिस जगह को अलॉट किया जाता है जनरेटर के लिए, जिस जगह को अलॉट किया जाता है इमरजेंसी, वहां कोचिंग माफिया बच्चों को पढ़ा रहे। एक एक बिल्डिंग यानी कि जो कोचिंग सेंटर होता है, एक एक बिल्डिंग में चौदह सौ से लेकर पंद्रह सौ बच्चे पढ़ते हैं और पर की फीस नोएडा की मैं बात करूं तो डेढ़ लाख से लेकर तीन लाख तक होते हैं। सोचिए बच्चों के बच्चों के परिवार से बहुत मोटी फीस तो ले रहे, मगर सुरक्षा के नाम पर उनकी जिंदगी कहीं ना कहीं खतरे में डाल रहे हैं। ऐसे में नोएडा में कल टीम, जिला प्रशासन की टीम बाहर निकली, क्योंकि फटकार लखनऊ से लगी थी। अगर लखनऊ से फटकार नहीं लगती तो टीम अभी भी आग बंद करके सो रही होगी, क्योंकि सारा खेल कमीशन खोरी का है। यहाँ अगर नोएडा की बात करें तो नोएडा में सबसे ज्यादा अगर कोचिंग सेंटर है वो सेक्टर इकसठ में, सेक्टर बासठ में, यहाँ तकरीबन पचास से भी अधिक कोचिंग सेंटर है और उनमें से केवल कार्रवाई तीन पे हुई, यानी कि सोचिए केवल एक खाना पूर्ति है, तमाम जो विभाग के टीम के अधिकारी थे, चाहे हम सीएफओ की बात करें, जिला प्रशासन की बात करें, बी एस ए की बात करें, डी आर एस की बात करें, जिला अधिकारी की बात करें, तमाम लोग हैं, उन्होंने कल कार्रवाई की थी, आज कोई कार्रवाई देखने को नहीं मिल रही। सोचिए पूरे जनपद में पांचों हजार से अधिक कोचिंग इंस्टीट्यूट इसमें अवैध है। कुछ ऐसे हैं जिनके पास एन ओ सी नहीं है, कुछ ऐसे हैं जिनके पास रजिस्ट्रेशन तक नहीं है, कोई दो कमरों में सौ बच्चों को बैठा रहा है, कहीं पंखा नहीं है, कहीं ट्यूबलाइट नहीं है। ऐसे में बच्चों से फीस तो ली जाती है, एडवांस फीस ली जाती है, यानी कि अगर आप कोचिंग सेंटर में अपना एडमिशन कराने जाएंगे तो वहां आपसे तीन महीने चार महीने की एडवांस फीस ली जाएगी, मगर आपको सुविधा के नाम पर कुछ नहीं दिया जाएगा।
हम्म
होने वाले बच्चे होते हैं अन्य प्रदेशों से, अन्य जनपदों से।
ठीक है ठीक है, आप बने रहिएगा, मैं लौटूंगी महेंद्र आपके पास। वाराणसी आकाश यादव मेरे सहयोगी मेरे साथ जुड़े हुए हैं, वाराणसी का रुख कर लेती हूँ। आकाश, वाराणसी में क्या चिन्हित किया जा रहा है? बेसमेंट में संचालित हो रहे कोचिंग सेंटर्स को परखा जा रहा है क्या? वहां पर रियलिटी चेक हो रहा है क्या?
बिल्कुल, देखिए दिल्ली के हादसे के बाद बनारस के जो आला अधिकारी है उनकी भी नींद खुल चुकी है। वो भी कल से ही लगातार छापेमारी चल रही है। अब तक तेरह जो कोचिंग संस्थान है उन पे कार्रवाई हुई है। इसमें तेरह ग्यारह संस्थानों को सीज किया गया है, ग्यारह जगहों को सीज किया गया है, बाकी दो को नोटिस भेजा गया है। लेकिन सवाल ये है कि किसी हादसे के बाद यदि कार्रवाई करनी है तो पहले क्यों नहीं किया गया? देखिए, जब कोई हादसा, बड़ा हादसा होता है तब अधिकारी जो है वो अपने टेबल से उठते हैं, तब कार्रवाई के लिए फील्ड में उतरते हैं, चाहे कहीं कहीं हॉस्पिटल में आगजनी हो या फिर तमाम तरीके की बातें हो। अभी भी बनारस में लगभग सैकड़ों जो ऐसे हैं संस्थान है जो अवैध तरीके से चल रहा है, कुछ बेसमेंट पे चल रहा है, लेकिन उन पे कार्रवाई अभी तक नहीं किया गया। सवाल ये भी है कि अवैध निर्माण भी चल रहा है, उन पे कार्रवाई अभी तक नहीं किया गया। लेकिन जब कोई बड़ा हादसा होता है तब बनारस के आला अधिकारी नींद से जगते हैं और कार्रवाई करने के लिए उनकी गाड़ियां रफ्तार से दौड़ती है और कार्रवाई करके खाना पूर्ति करते हैं।
बिल्कुल आकाश, और क्या बड़े हादसे का इंतजार होता है क्या? उससे पहले ये चीजें परखी या फिर देखी नहीं जा सकती है ताकि इस तरह की घटना और इस तरह के हादसों से पहले ही बचाव रखा जा सके? मैं आपके पास लौटूंगी, लखनऊ का रुख कर लेती हूँ, मेरे सहयोगी रिजवी लगातार बने हुए हैं। रिजवी, जरा बताइएगा, आ, क्योंकि अब हम देख रहे हैं कि जहां जहां पर दबिश दी जा रही है, जितने भी कोचिंग सेंटर्स को देखा जा रहा है, उनमें से लगभग लगभग ऐसे कोचिंग सेंटर्स अब सामने आ रहे हैं जहां पर कहीं पर फायर एन ओ सी नहीं है, कहीं पर अप्रूवल नहीं है, कहीं पर स्टोरेज की अनुमति है, तो वहां पर कोचिंग सेंटर संचालित हो रहे हैं। लिहाजा भविष्य के साथ तो अब भी खिलवाड़ हो रहा है।
बिल्कुल मनीषा, ये जिस तरह के ये कोचिंग सेंटर्स जो बेसमेंट में संचालित हैं, ये कोचिंग सेंटर्स नहीं बल्कि मौत का कुआं है। बस ये किसी हादसे का इंतज़ार कर रहे हैं। कोई भी जगह हो, चाहे वो होटल हो, चाहे वो आ, कोई भी कमर्शियल प्लेस हो, हर जगह के कुछ नॉर्म्स होते हैं।
हम्म
नॉर्म्स होते हैं कि आपके पास फायर एग्जिट हो, फायर के जितने भी उपकरण हैं वो हो, फायर एग्जिट हो, इमरजेंसी एग्जिट हो, लेकिन इन जैसी जगहों पे कुछ भी नहीं देखा जा रहा है। जो कोचिंग है वहाँ पर सिर्फ पाँच मीटर का एक दरवाज़ा है जहाँ से छात्र आते हैं और जहाँ से वापस जाते हैं। अगर कोई दुर्घटना घटती है तो उनके पास कोई भी ऐसा रास्ता नहीं है या कोई भी ऐसी जगह नहीं है जिससे वो इमरजेंसी में बच्चे निकल सके, चाहे वो इस तरह का फ्लड हो, चाहे वो इस तरह का पानी भर जाना हो, चाहे वो अर्थक्वेक जैसी घटनाएं हो, चाहे वो आग लग जाए, तो एक ही एंट्रेंस है और एक ही एग्जिट है।
हम्म
ऐसे कई कोचिंग्स हमने आज लखनऊ में जब कल रियलिटी चेक किया तो दिल्ली की तर्ज पर लखनऊ में भी ऐसे कई कोचिंग सेंटर्स थे कि अगर दिल्ली जैसी घटना लखनऊ में होती है तो ऐसी तमाम जगहें हैं जहां पर जो कोचिंग्स बेसमेंट में संचालित हैं वो मौत के कुएं में तब्दील हो सकते हैं। मनीषा, सबसे बड़ी बात ये होती है कि जब इस तरह के कोचिंग चलते हैं तब इतना ज़्यादा मात्रा में जिस तरह से एम्प्लॉयज़ हैं प्रशासन के, जिस तरह के चप्पे चप्पे पे नज़र रखने की बात कही जाती है, अगर इस तरह के कोचिंग्स या इस तरह के गैर कानूनी ढंग से कोई भी कमर्शियल चीज़ें संचालित हो रही हैं तो उस पर कार्रवाई क्यों नहीं होती है समय रहते?
हम्म
जब कोई हादसा होता है तब कोई तब नींदें खुलती हैं और तब धड़ल्ले से काम करना शुरू होता है। अभी हालांकि जिस तरह की कल दो तीन रियलिटी चेक्स हमने किए थे, उस खबर चलने के बाद जो प्रशासनिक अमला था उसने उन सभी कोचिंग को सील कर दिया है। लेकिन सवाल यही आता है कि जब इस बात को हाइप बनाया जाए, जब इस, इस तरह की घटनाएं घटित हों, उसके बाद ही कार्रवाई क्यों होती है, पहले कार्रवाई क्यों नहीं हो सकती? और दूसरी चीज़ ये कि लखनऊ में इस तरह के तमाम कोचिंग्स हैं, लखनऊ हो चाहे प्रयागराज हो जो कि एजुकेशन का हब कहा जाता है, इस जगह पे दिल्ली के जैसे ऐसे कई कोचिंग्स हैं जो बेसमेंट में संचालित हैं, जिनको पार्किंग की अनुमति दी गई है लेकिन वो वहाँ पे कमर्शियल चीज़ें चला रहे हैं। और दिल्ली के Rau I A S Study Circle में जिस तरह का ये हादसा होता है उसकी पार्क
बिल्कुल बिल्कुल रिजवी, और देखिए लखनऊ हो या फिर तमाम वो शहर हो जहां पर बच्चे दूर दराज से पढ़ने के लिए आते हैं, आप ये सोचिए कि वहां पर पेरेंट्स जो है वो अपने बच्चों को इसी उम्मीद के साथ छोड़ते हैं वहां पर या फिर दूसरे शहरों में जाने देते हैं कि हमारा बच्चा अच्छी कोचिंग लेगा, अच्छी शिक्षा लेगा तो अपना भविष्य बना पाएगा, उज्जवल कर पाएगा अपने भविष्य को। लेकिन क्यों कोई ये नहीं सोचता है कि उनका बच्चा वापस नहीं आ पाएगा या फिर किसी हादसे का शिकार हो सकता है। हादसा कभी भी हो सकता है, आपदाएं कभी भी आ सकती है, प्राकृतिक आपदा होती है वो भी कभी आ सकती है, लेकिन उससे निपटने के लिए कितने इंतजाम किए जाते हैं, प्रशासन कितनी सजग नजर आते हैं या फिर सरकारें कितनी एक्टिव है, वो ज्यादा मायने रखता है। नोएडा का एक बार फिर से मैं रुख कर लेती हूँ, मेरे सहयोगी लगातार महेंद्र वहां से बने हुए हैं। आप नोएडा में जब हम बात कर रहे हैं तो देखिए, जब हम चाहे हम पानी के जल भराव की बात कर ले या फिर उन पाइप की बात कर ले जो कि भर जाते हैं और अचानक से फटने के कारण इस तरीके से पानी अचानक तेज बहाव से भर जाता है, या बेसमेंट में पानी भर जाता है, स्टोरेज वाली जगहों पर पानी भर जाता है। अब इससे क्या सबक लिया जा रहा है? क्या नगर निगम हो, प्रशासन हो, सरकारें हो, क्या वो बेसमेंट पर संचालित होने वाली कोचिंग क्लासेस पर ही ध्यान दे रही हैं या फिर अपनी इन खामियों को भी दुरुस्त करने में जुटी हुई हैं?
महेंद्र, मुझे लगता है आपने अपने आप को म्यूट किया हुआ है, आप अनम्यूट कीजिए अपने आप को।
मनीषा, मेरी आवाज आ रही है आपको?
जी जी।
देखिए मनीषा, अगर मैं बात करूं कोचिंग माफिया, उनको मैं अध्यापक, टीचर या किसी इंस्टीट्यूट से नहीं जोड़ूंगा। ये माफिया है, बच्चों की जिंदगी से कैसे खिलवाड़ करते हैं वो मैं बताता हूँ। अपने कोचिंग सेंटर के आगे बड़े बड़े बोर्ड लगवाते हैं, बड़े बड़े पोस्टर लगवाते हैं, केवल इसलिए ताकि बच्चे यहाँ आकर्षित हो और वहाँ एडमिशन ले।
हम्म
फर्जी नेम प्लेट लगाते हैं कि हमारे संस्थान के बच्चा पास आउट हुआ, मगर उसके पीछे जो काली सच्चाई होती है, जो उसके पीछे डरावनी तस्वीर होती है, वो बिल्कुल नहीं दिखाते। माँ बाप को लगता है कि नोएडा दिल्ली जैसे महंगे शहर में कहीं बच्चे को एडमिशन मिल जाए, सस्ते में कहीं ना कहीं इसका एडमिशन हो जाए और ये अपनी जिंदगी संवार ले।
हम्म
मगर जिस तरीके से Rau I A S coaching centre में तीन बच्चों की दर्दनाक मौत हुई, ऐसी ही तस्वीर नोएडा में देखने को मिली। क्योंकि नोएडा में नामचीन कोचिंग इंस्टीट्यूट है, जिनका देश भर में बड़ा बड़ा कॉलेज है, जिनके बड़े बड़े इंस्टीट्यूट है, करोड़ों रुपए उन, उनका टर्नओवर होता है। ऐसे में आप सोचिए, कुछ पैसों के लालच में बच्चों की जिंदगी मौत के डेथ सेंटर में ढकेल देते हैं। कल आकाश इंस्टीट्यूट, जो कि एक नामचीन इंस्टीट्यूट है, फिटजी जो कि नामचीन इंस्टीट्यूट है, वहां अथॉरिटी ने जो बेसमेंट है उसका अलाउड किया था पार्किंग के लिए, मगर दोनों बेसमेंट में बच्चों को पढ़ाया जा रहा था, सेमिनार हॉल बताया जा रहा था।
हम्म
क्योंकि किसी भी इंस्टीट्यूट में दो गेट होते हैं, एक होता है एग्जिट और दूसरा होता है एंट्री। तो ये एक ही गेट रखे, और जहां इमरजेंसी गेट होता है, यानी कि अगर आपातकाल में कुछ हो जाता है, बिल्डिंग में आग लग जाती है, तो पीछे वाले गेट से लोगों से बाहर निकाला जाता है। तो पीछे का गेट होता है वहां भी बच्चों को पढ़ाया जाता है। दूसरा कैरियर लॉन्चर करके यहाँ काफी बड़ा इंस्टीट्यूट है, उसके पास तो किसी तरह की कोई रजिस्ट्रेशन नहीं थी, सालों से चल रहे हैं।
हम्म ठीक है, मेरे सहयोगी आकाश भी लगातार बने हुए हैं, एक कंक्लूडिंग मैं रिएक्शन उनसे भी ले लेती हूँ।
ऐसा नहीं है कि पिछले एक हफ्ते से।
आकाश, क्योंकि सरकारें आती हैं और सरकारें जाती हैं, सरकारें आना और जाना, आरोप प्रत्यारोप की राजनीति हम ऐसे संवेदनशील समय में भी देखते हैं, ऐसे दुर्घटना के समय पर भी देखते हैं, और चूंकि हम देख भी रहे हैं दिल्ली वाले मुद्दे को लेकर, लेकिन इसमें नुकसान सबसे ज्यादा उन अभिभावकों का होता है जो बच्चों को खो देते हैं, जो जिनके चिराग बुझ जाते हैं, जो अपेक्षाएं करते हैं, उम्मीदें करते हैं कि हमारा बच्चा अगर बाहर शहर में जा रहा है तो वो अपना उज्जवल भविष्य बनाकर ही वापस लौटेगा, हमारा नाम रोशन करेगा, अपना भविष्य सेटल करेगा। लेकिन ऐसे कोचिंग माफिया, जैसा कि अभी महेंद्र ने उनको एक संज्ञा दी है कि वो कोचिंग संचालक उन्हें नहीं कहेंगे, वो कोचिंग माफिया कहेंगे, जो बड़े बड़े बोर्ड्स लगा लेते हैं लेकिन अपने कोचिंग सेंटर्स में व्यवस्थाएं शून्य के बराबर। अब चूंकि कार्रवाई हो रही है तो क्या कोचिंग संचालकों के भीतर वो जागरूकता आ रही है प्रशासन की इस कार्रवाई के बाद?
देखिए, शायद मनीषा हम और आप इसी इस खबर को दिखाकर लोगों को जागरूक इसलिए कर रहे हैं कि दिल्ली जैसा हादसा कहीं बनारस में ना हो जाए, कहीं यूपी में ना हो जाए, कहीं अन्य जिलों पे ये हादसा ना हो जाए जिसमें देश का भविष्य डूब कर मर जाए या फिर जल के मर जाए, जिस तरीके से हादसे हो रहा है। देखिए, कोचिंग संचालकों को माफिया तो कहा जा रहा है, ये तो बात सत्य है कि ये माफिया है, लेकिन इनको संरक्षण देने वाले जो अधिकारी हैं, जिनको दायित्व दिया गया है, जिम्मेदारी दिया गया है कि आपको इन नियमावली के तहत इनको लाइसेंस दिया जाए या बिल्डिंग बने, तो वो उनको भी तो माफिया कहा जा सकता है, उनको भी तो भ्रष्टाचारी कहा जा सकता है।
बिल्कुल आकाश, और ये काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। और ना केवल अब फिलहाल जो शिकंजा है वो कोचिंग सेंटर्स और उनके संचालकों पर कसना चाहिए, बल्कि आपदा अगर आती है, चाहे प्राकृतिक आपदा हो या मानवीय आपदा हो, उससे निपटने के लिए क्या इंतजाम बाद में किए जाते हैं, उसे कितनी तेज गति के साथ उसे रिकवर किया जाता है, उस ओर भी ध्यान देना होगा प्रशासन और सरकारों को। बहुत शुक्रिया आकाश आपका भी, रिजवी आपका भी और महेंद्र माही आपका भी तमाम जानकारी हमारे दर्शकों तक साझा करने के लिए। और फिलहाल इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया के तमाम और खबरों के लिए।